में हमारे साथ हाई कोर्ट के वरिष्ठ एडवोकेट अंशुमान जी हैं, हम इनसे बातचीत करेंगे। ये किस नज़रिए से इस घटना को देखते हैं?
नहीं, ये किसी भी तरीके से इस घटना को जायज़ नहीं ठहराया जा सकता है। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण घटना है, ख़ास तौर से न्यायिक परिसर में घटी है। क्योंकि जो आदमी न्याय के लिए लड़ता है और वही अन्याय पे उतर आएगा तो ये किसी भी तरीके से ठीक घटना नहीं है। Honourable supreme court, honourable high court किसी भी मामले में, चाहे वो वकील हो, चाहे वो किसी भी फर्टर्निटी से हो, अगर वो इन कृत्यों में जो है वो संलिप्तता उसकी पाई जाती है तो उसको वो एक आम अपराधी की ही श्रेणी में देखता है।
पिछले पिछले काफ़ी दिनों से ये देखा जा रहा है कि वकीलों ने कुछ गुट बना के कई जगह मारपीट की। पिछले दिनों लखनऊ में एक घटना हुई थी, कलेक्ट्रेट में एक अधिकारी के कमरे में घुस के वकीलों ने कुछ मारपीट की थी। ये कई घटनाएँ लगातार सामने आ रही हैं, ऐसे में इस पे कैसे लगाम लगाया जा सकता है?
एक्चुअली ये जो लोग ऐसी घटनाएँ करते हैं, इनका लीगल वर्क से बहुत लेना देना है नहीं।
जी।
Bar council, state bar council और बाकी लीगल फर्टर्निटी इसकी निंदा भी करती है और इसके लिए कड़े कदम भी उठा रही है, जिसके लिए प्रूफ ऑफ प्रैक्टिस, अगर किसी वकील के खिलाफ कोई भी मामला अगर बार काउंसिल में आता है तो उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाती है, वो चाहे जो वकील हो उसको कतई बख्शा नहीं जाता है।
जी। लखनऊ में ऐसे तमाम वकील हैं जिनके ऊपर क्रिमिनल ऑफेंस लगे हुए हैं, उसके बावजूद भी वकालत कर रहे हैं और तमाम तरीके की ऐसी एक्टिविटीज़ में वो संलिप्त रहते हैं, लेकिन फिर भी उनके ऊपर कार्यवाही नहीं हो पाती। कहाँ पे चूक हो रही है?
देखिए, ये चूक तो अगर एक तरफा कहा जाए तो नहीं है, ये चूक जो है ये एक तंत्र ऐसा बन चुका है, लेकिन इसके लिए अब पहल हो चुकी है।
जी।
बार काउंसिल ने भी पहल की है, बहुत सारे वकीलों का रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया गया है, जिनके, जिनका प्रैक्टिस से कोई लेना देना नहीं है, वो केवल काला कोट पहनते हैं, लेकिन अदालतों में वो कभी बहस करने, जिरह करने नहीं जाते हैं।
जी।
तो ऐसे लोग
ऐसा नहीं लगता कि बार काउंसलिंग को अभी और सख्त होने की ज़रूरत है और एक एडवाइजरी ज्वाइन जारी करनी चाहिए जिसमें साफ-साफ लिखा हो कि अगर आप ऐसी घटनाओं में संलिप्त पाए जाए तो आपका रजिस्ट्रेशन रद्द किया जाएगा।
नहीं, निश्चित रूप से ऐसा होना चाहिए और, और सख्त कदम उठाए जाने चाहिए, क्योंकि ये न्यायिक गरिमा का हनन कर रही हैं ये घटनाएँ। अगर ये घटनाएँ और ऐसी ही होती रही तो लोगों का न्याय से विश्वास उठ जाए।